नमस्कार साथियों, UpscMaster में आपका स्वागत है। मित्रों, इस वीडियो में हम ब्रीफली डिस्कस करेंगे विश्व में व्यवस्थित नगरीकरण का प्रथम साक्षात्कार करने वाली हड़प्पा सभ्यता की स्थापत्य कला पर। मेरा नाम है मनोज कुमार और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं Facebook, Instagram और Twitter पर भी, जिनके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं। यह सभ्यता उत्तर पश्चिम भारत में फैली हुई है और इस सभ्यता की स्थापत्य कला में हम दो बिंदुओं पर खासकर चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम यह जानेंगे कि इस सभ्यता की स्थापत्य कला की प्रमुख विशेषताएं क्या हैं और फिर हम यह चर्चा करेंगे कि वो कौन सी स्थापत्य कलाएं हैं जिस वजह से यह सभ्यता विश्व की प्राचीनतम सभ्यताओं में आज तक अपना स्थान बनाए हुए है। सामने स्क्रीन पर आपको एक चित्र नजर आ रहा होगा जो हड़प्पा सभ्यता की सैटेलाइट इमेज है। यहाँ आप इस हिस्से को देखेंगे तो यह नगर का पूर्वी हिस्सा है, जबकि ये वाला हिस्सा नगर का पश्चिमी हिस्सा है। पूर्वी वाले हिस्से में ज़्यादा संरचनाएं दिखाई पड़ रही हैं, जबकि जो पश्चिमी हिस्सा है उसमें कम संरचनाएं नजर आती हैं। आप इसको और अच्छे से देख सकते हैं। ये वाला हिस्सा इसका पूर्वी हिस्सा है, जबकि ये वाला हिस्सा इसका पश्चिमी हिस्सा है। तो हड़प्पा सभ्यता में ज़्यादातर नगर दो भागों में विभाजित थे, एक पूर्वी भाग और दूसरा पश्चिमी भाग। जो पूर्वी भाग होता था वो सामान्य जनता के रहन-सहन के लिए होता था, जबकि इसका पश्चिमी भाग गढ़ इलाका होता था। या यहाँ प्रमुख व्यक्ति रहा करते होंगे, उसको गढ़ इलाका के नाम से भी जाना जाता है। इस गढ़ इलाके में ही बड़े-बड़े स्थापत्य कलाएं देखने को मिली हैं, जैसे अन्नागार, प्रशासनिक भवन, स्तंभों वाला हॉल, बड़े-बड़े आंगन। ये सारे के जो एविडेंस मिले हैं वो सारे गढ़ इलाके से मिले हैं। इस इलाके में कुछ ऐसे मकान मिले हैं जो द्विमंजिला थे और उनका क्षेत्रफल बहुत ज़्यादा था। वहाँ दस कमरे, बारह कमरे मिले हैं। संभवतः वो शासकों के या अभिजात वर्ग के रहे होंगे। और यह सभ्यता इतने व्यवस्थित ढंग से बसी हुई है तो यह मानना अतिशयोक्तिपूर्ण नहीं है कि इस सभ्यता में एक शासक वर्ग भी विद्यमान रहा होगा। आप स्क्रीन पर एक और चित्र देख रहे होंगे। ये हड़प्पा सभ्यता के एक प्रमुख स्थल मोहनजोदाड़ो का कुछ संशोधित रूप किया गया है। इसमें आप देखेंगे ये वाला जो हिस्सा है ये पश्चिमी हिस्सा है या गढ़ इलाका है, और ये जो है जो पूर्वी हिस्सा है ये रिहायशी इलाका है जो सामान्य जनता के लिए बना गया होता था। जो गढ़ इलाका है, गढ़ इलाके में हमने चर्चा की है कि ये शासकों के लिए होता था। कुछ प्रमुख स्थापत्य यहाँ देखने को मिली है। जो सामान्य नगर था यह आयताकार पद्धति पर बसा होता था, अर्थात जो मुख्य मार्ग हैं वो उत्तर से दक्षिण तथा पूर्व से पश्चिम एक दूसरे को समकोण पर काटते थे। इन मुख्य मार्गों से विथिकाएं अंदर की साइड निकलती थी और इन्हीं विथिकाओं के दोनों साइड मकान बने होते थे। जो मकान होते थे एक मंजिला भी होते थे, बहुमंजिला भी होते थे। इसके अलावा नगर की सुरक्षा के लिए एक बाउंड्री भी बनाई जाती थी, जो आप सामने चित्र में देख रहे होंगे। हड़प्पा सभ्यता में तीन प्रकार के भवन देखने को मिले हैं। निवास गृह, जहां आम आदमी रहता होगा, सार्वजनिक भवन, जैसे यहाँ कुछ ऐसे प्रकार के भवन मिले हैं जिनमें आंगन बहुत बड़ा है या ज़्यादा खंभे लगे हुए हैं, और सार्वजनिक स्नानागार या अन्नागार। तो ये तीन प्रकार के भवन इस सभ्यता में देखने को मिले हैं। निर्माण के लिए हड़प्पाई लोग मान्यकृत ईंटों का प्रयोग करते थे, जो तीन अनुपात दो अनुपात एक में होती थी, और ये ईंटें पक्की भी होती थी और कच्ची भी होती थी। पक्की हुई ईंटों को जिप्सम से चिपकाया जाता था या जो कच्ची ईंटें होती थी उनको गारे से चिपकाने के भी एविडेंस मिले हैं। हड़प्पा सभ्यता के प्रमुख स्थापत्य इस प्रकार हैं: श्रमिक आवास और अन्नागार। इन स्थापत्यों के एविडेंस मिले हैं हड़प्पा से, और इसमें अन्नागार हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा स्थापत्य है। स्नानागार नहीं है, अन्नागार है। मोहनजोदड़ो से स्नानागार और अन्नागार के एविडेंस मिले हैं। एक विशाल स्नानागार मिला है जो इस बात की ओर संकेत करता है कि संभवतः सामूहिक स्तर पर धार्मिक आयोजन कराए जाते रहे होंगे। लोथल से भी अन्नागार और गोदीवाड़ा दो प्रमुख स्थापत्य हैं। तो कई बार पेपर में ये भी पूछा जा सकता है कि ऐसे कौन से स्थल हैं या जो जहाँ से अन्नागार के एविडेंस मिले हैं, तो हड़प्पा, मोहनजोदड़ो और लोथल तीनों जगह से अन्नागार के एविडेंस हैं। व्यापार चौकी ये मिली है सुतकांगेडोर से। इसके अलावा धोलावीरा से मिला है तीन नगरों में विभाजित नगर जो एकमात्र है, खेल का मैदान, ये जिसको स्टेडियम भी कहा जाता है। बनावली से प्राप्त हुआ है। नगर के चारों ओर जो दीवार बनाई गई थी उसके आगे एक खाई खोदी गई थी। जैसे आप रामायण में देखते हैं या महाभारत में देखते हैं, जो नगर होता था नगर को प्राचीर से घेरा जाता था और प्राचीर के बाहर खाई बनी होती थी, उस खाई में पानी भरा होता था। तो इस प्रकार के एविडेंस मिले हैं बनावली से। जबकि कोटदीजी से मिला है एविडेंस कि वहाँ जो घर बने थे उन सभी घरों में आधुनिक घरों की भांति पत्थरों की नींव डाली गई थी। बालाकोट से प्राप्त हुई है सीपों की कार्यशाला। और हड़प्पा सभ्यता तो इतनी उत्कृष्ट सभ्यता रही है कि वर्तमान समय के नगरीकरण में भी इसका प्रयोग हो रहा है। आज देखिए, आज यदि कॉलोनी बस रही है तो वो हड़प्पा सभ्यता के पूरे पैटर्न पर है। वहाँ जो मुख्य मार्ग होते हैं वो समकोण पर एक दूसरे को काटते हैं, वीथिकाएँ अंदर की साइड निकलती हैं और उसके दोनों साइड मकान बने होते हैं जो एक मंजिला होते हैं, बहुमंजिला होते हैं। हड़प्पा सभ्यता में ही हमको ये देखने को मिला है कि वो मकान सुविधाओं से लैस होते थे। वहाँ शौचालय था, कुएँ थे, धवन पात्र थे, सभी प्रकार की सुविधाएँ थी। वर्तमान समय की स्थापत्य में भी इसी प्रकार की सुविधाएं विद्यमान की जा रही हैं। और उस दौरान देखें तो वास्तुकला को विशेष ध्यान में रखकर स्थापत्य बनाई गई थी। वर्तमान समय के स्थापत्य में भी वास्तुकला को प्रमुख स्थान दिया गया है। मुझे आशा है कि इस वीडियो ने हड़प्पाकालीन स्थापत्य कला के विषय में आपके सारे डाउट्स क्लियर कर दिए होंगे। फिर भी यदि आपका कोई डाउट्स है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, महाशक्ति भारत।